बात करने के लिए लॉगिन करें www.astrotak.com।
नमस्कार, जय श्री राधे। मैं हूं करिश्मा कौशिक और आप सभी दर्शकों का astro Tak चैनल पे बहुत बहुत स्वागत है। इस चैनल को देखने के लिए बेल आइकन प्रेस करके सब्सक्राइब जरूर करें, लाइक कमेंट शेयर फॉलो करें और साथ ही साथ फेसबुक पे भी आप लाइक कर सकते हैं। वहीं पे आपके मन में किसी भी प्रकार का प्रश्न है तो आप मुझसे जुड़ सकते हैं www.astrotak.com पे लॉग ऑन करके यहाँ पर जुड़ करके पूछ सकते हैं प्रश्न कॉल के द्वारा भी और साथ ही साथ अपना प्रश्न आप हमें लिखकर भी भेज सकते हैं। तो आज हम बात करेंगे आज के पंचांग की, साथ ही साथ टैरो कार्ड्स की। क्या कहते हैं आपके टैरो कार्ड्स, क्या कहते हैं करिश्मा के करिश्माई पत्ते। ये जो हम राशिफल बताते हैं ये चंद्र राशि के अनुसार बताते हैं, तो आप अपने चंद्र राशि के अनुसार जान सकते हैं कैसा रहेगा आज का दिन। तो आज है 24 जनवरी 2022, वहीं पे दिन है सोमवार का। अगर देखा जाए तिथि की बात करें तो माघ मास के कृष्ण पक्ष की षष्ठी तिथि है। ये तिथि रहेगी सुबह के आठ बज के तैतालीस मिनट तक की। इसके बाद सप्तमी तिथि आरंभ हो जाएगी। वहीं पे नक्षत्र जो रहेगा हस्त नक्षत्र रहेगा सुबह के ग्यारह बज के पंद्रह मिनट तक। इसके बाद चित्रा नक्षत्र आरंभ हो जाएगा। राहु काल का समय जो रहेगा वो रहेगा सुबह के आठ बज के पाँच मिनट से लेकर के सुबह के नौ बज के सत्ताईस मिनट तक का। तो इस दौरान जो है आपको किसी भी तरह का मांगलिक कार्य नहीं करना है। वहीं पे चंद्रमा सारा दिन कन्या राशि में रहेंगे। तो क्या रहेगी आज की लकी टिप्स, इस विषय पे भी जानेंगे और साथ ही साथ ये भी जानेंगे कि आज का राशिफल कैसा रहेगा आपका। तो कार्ड्स हम बात करेंगे मेष राशि के जातकों की। मेष राशि के लिए कार्ड्स आए हैं पेज ऑफ सॉर्ड्स, वहीं पे कार्ड आया है आपके लिए सिक्स ऑफ कप्स और इसके साथ साथ थ्री ऑफ कप्स। देखा जाए तो दिन काफ़ी हद तक अच्छा जाएगा लव रिलेशनशिप को लेकर के। अगर आप अपने प्रेमी के साथ आज घूमना फिरना चाहते हैं तो आज का दिन काफ़ी हद तक आप लोगों के लिए बेहतर जाएगा। वहीं पे प्रेम संबंधों में मधुरता भी आएगी। इसके अलावा करियर के लिहाज से भी आज का दिन जो है काफ़ी हद तक अच्छा रहेगा, जिसकी वजह से आपको नई ग्रोथ भी मिलेगी और कहीं ना कहीं आपको आने वाले समय में तरक्की भी प्राप्त होगी। तो आपको उपाय आज के दिन करना क्या है, आज के दिन भगवान शिव को जल में शहद डाल करके जलाभिषेक करें, आपके लिए बेहतर रहेगा। बात करेंगे अगली राशि की। हम बात करेंगे वृषभ राशि के जातकों की। वृषभ राशि के लिए कार्ड्स आए हैं टेन ऑफ सॉर्ड्स, वहीं पे किंग ऑफ कप्स और इसके साथ साथ फोर ऑफ वॉन्ड्स। तो देखा जाए किसी चीज़ को आज आप समाप्त कर सकते हैं, कोई कार्य जो है आपका पूरा हो सकता है या फिर कोई ऐसी चीज़ जो बहुत लंबे समय से आपको परेशानी दे रही हो वो ख़त्म हो सकती है। इसके अलावा फैमिली के साथ टाइम बहुत अच्छा स्पेंड करेंगे, पार्टनर के साथ टाइम अच्छा स्पेंड करेंगे, तो ओवरऑल दिन जो है आपका काफ़ी हद तक अच्छा जाएगा। स्वास्थ्य का थोड़ा ध्यान रखने की आवश्यकता है, स्वास्थ्य का ध्यान रख के चले, लाभकारी साबित होगा आपके लिए आज का दिन। बात करेंगे आपको उपाय क्या करना है, तो वृषभ राशि के जातकों के लिए बेहतर रहेगा यदि आज के दिन आप दूध से शिवलिंग का अभिषेक करें तो लाभ प्राप्त होगा। बात करेंगे मिथुन राशि के जातकों की। थ्री ऑफ वॉन्ड्स, वहीं पे नाइन ऑफ सॉर्ड्स और उसके साथ साथ एस ऑफ कप्स आपके लिए कार्ड्स आए हैं। अगर देखा जाए तो आज स्वास्थ्य का ध्यान रखने की बहुत अधिक आवश्यकता है। मानसिक तनाव उत्पन्न हो सकता है। वहीं पे मन में किसी न किसी चीज़ को लेकर के आप चिंतन मनन में आज के दिन लगे रहेंगे। लव रिलेशनशिप को लेकर के दिन बहुत अच्छा रहेगा। जो लोग सिंगल्स हैं उनके लिए दिन काफ़ी हद तक अच्छा रहेगा। हो सकता है आज आपको आपका मनपसंद पार्टनर मिल जाए। वहीं पे करियर के लिए दिन जो है अच्छा रहेगा। करियर में बिजी रहेंगे अपने, तो चिंतन मनन में तो लगे रहेंगे, मगर करियर के लिए ज़्यादा आप आज के दिन सोच सकते हैं। उपाय क्या करना है? मिथुन राशि के जातकों को गन्ने के रस से यदि शिवलिंग का अभिषेक करें आज के दिन तो लाभकारी साबित होगा। वहीं पे बात करेंगे अगली राशि की। हम बात करेंगे कर्क राशि के जातकों की। कर्क राशि के लिए कार्ड्स आए हैं nine of pentacles, knight of cups, wheel of fortune. तो आज के दिन भाग्य आपका पूरा पूरा साथ देगा। देखा जाए अगर किसी भी तरह से आप कोई नया कार्य करने की सोच रहे थे तो आज वो कार्य आप आरंभ कर सकते हैं। इसके अलावा आज के दिन शॉपिंग पे जा सकते हैं, अपने ऊपर, अपने घर की साज सजावट के ऊपर खर्चा कर सकते हैं। तो दिन देखिए काफ़ी हद तक अच्छा जाएगा, मगर धन खर्चे पर थोड़ा नियंत्रण रख के चलना है। यात्राएं आज के दिन हो सकती हैं। आपके लिए बेहतर रहेगा कर्क राशि के जातकों के लिए अक्षत डाल करके जल में शिवलिंग का अभिषेक करें। बात करेंगे सिंह राशि के जातकों की। सिंह राशि के लिए कार्ड्स आए हैं, जजमेंट कार्ड आया है, वहीं पे पेज ऑफ वॉन्ड्स और उसके साथ साथ द डेविल कार्ड आया है। दिन थोड़ा चुनौती भरा रह सकता है। किसी वजह, किसी पर्सन की बातों की वजह से आप थोड़ा चिंतन चिंता में लगे रहेंगे। वहीं पे चुनौतियां आज के दिन आपको फेस करनी पड़ सकती हैं, तो परेशान बिल्कुल भी ना हो। हर एक चीज़ को सोच समझ के आगे बढ़ते हुए चले। करियर को लेकर के लापरवाही बिल्कुल भी नहीं करनी है। नौकरी संबंधित मामलों में कोई ना कोई परेशानी आज के दिन आ सकती है, तो इसलिए लापरवाही बिल्कुल भी ना करें। इस चीज़ का ध्यान रखते हुए आगे बढ़ते रहें। उपाय क्या करना है सिंह राशि के जातकों के लिए? गुड़ डाल करके जल में शिवलिंग का अभिषेक करें, लाभ प्राप्त होगा। बात करेंगे कन्या राशि के जातकों की। कन्या राशि के लिए कार्ड्स आए हैं टू ऑफ सॉर्ड्स, वहीं पे कार्ड आया है द चैरियट और साथ साथ डेथ कार्ड आया है। देखा जाए आज कोई चीज़ जो है ख़त्म हो सकती है, मगर कोई चीज़ अगर ख़त्म होगी तो नई शुरुआत भी होगी। आपके थॉट्स जो है वो नेगेटिव हो सकते हैं। आसपास चीज़ें अच्छी हो रही होंगी, बट हो सकता है आप उन चीज़ों को लेकर के ज़्यादा सोचें या फिर कुछ नकारात्मक सोचें, तो इस चीज़ को बिल्कुल भी ना ज़्यादा से ज़्यादा सोच करके चलें। हर चीज़ पॉजिटिवली पॉजिटिवली आप लें, ज़्यादा अच्छा रहेगा आपके लिए। कन्या राशि के जातकों के लिए बेहतर रहेगा आज के दिन गंगा जल से शिवलिंग का अभिषेक करें। बात करेंगे अगली राशि की। बात करेंगे तुला राशि के जातकों की।
तो तुला राशि के लिए कार्ड्स आए हैं queen of wand, temperance card आया है, फोर ऑफ कप्स कार्ड आया है। देखा जाए आज का दिन बहुत अच्छा रहेगा, मगर रिलेशनशिप्स को लेकर के थोड़ा सा नेगेटिव आप हो सकते हैं। हो सकता है जो आपको प्रेम करता हो आप उसको भी आज के दिन इग्नोर करें, तो इस तरह से बिल्कुल भी मत कीजिएगा। वहीं पे हर एक चीज़ को बैलेंस करके चलने का आज के दिन समय रहेगा। इसके अलावा अगर देखा जाए तो आ, माता या माता समान जैसी कोई महिला हो उनकी बात ज़रूर मानिएगा। उपाय क्या करना है, तुला राशि के लिए बेहतर रहेगा आज के दिन जल में इत्र मिला करके शिवलिंग का अभिषेक करें। बात करेंगे स्कॉर्पियंस की, यानी वृश्चिक राशि के जातकों की। वृश्चिक राशि के लिए कार्ड्स आए हैं टेन ऑफ सॉर्ड्स, वहीं पे थ्री ऑफ सॉर्ड्स और इसके साथ साथ एस ऑफ कप्स। तो आज का दिन जो है आपका थोड़ा सा चुनौती भरा जा सकता है, कहीं ना कहीं दिल टूट सकता है, किसी चीज़ को लेकर के परेशानी आ सकती है। स्पेशली करियर में आपको आज के दिन चिंता हो सकती है। ज़्यादा अधिक चिंता करने की आवश्यकता नहीं है, इस चीज़ को ध्यान में रखते हुए चलिए। जो आपका लवर होगा, प्रेमी होगा, वो आज के दिन आपको पूरा पूरा सपोर्ट करेगा। अगर टूटा हुआ महसूस करेंगे तो वो आपके लिए आज के दिन पिलर का काम करेगा। तो सपोर्टिव आपके पार्टनर पूरे पूरे रहेंगे, उनके सपोर्ट से आगे बढ़ने का प्रयास कीजिएगा, निराश बिल्कुल भी नहीं होइएगा। स्वास्थ्य का आज के दिन ध्यान रखने की आवश्यकता है। वृश्चिक राशि के जातकों के लिए बेहतर रहेगा यदि आज के दिन आप चंदन मिला करके शिवलिंग का अभिषेक करें तो लाभ प्राप्त होगा। बात करेंगे अगली राशि की, हम बात करेंगे धनु राशि के जातकों की। तो धनु राशि के लिए कार्ड्स आए हैं टेन ऑफ वॉन्ड्स, वहीं पे ten of cups, the fool card आया है। देखा जाए आज के दिन किसी चीज़ की नई शुरुआत हो सकती है, मगर वहीं पे करियर में बहुत ज़्यादा आज के दिन एफर्ट्स लगाने पड़ेंगे। नौकरी में कोई ऐसा प्रोजेक्ट, ऐसा काम हो सकता है जिसमें बहुत ज़्यादा मेहनत लगानी पड़े। ओवरऑल देखा जाए हेक्टिक डे रहेगा आपका, मगर वहीं पे शाम के बाद, शाम के बाद का जो समय रहेगा वो बहुत अच्छा रहेगा। अपने प्रियजनों के साथ, अपने परिवार वालों के साथ, अपने मित्रों के साथ आज के दिन आप घूमना फिरना, कहीं चिल आउट कर सकते हैं। तो दिन शाम के बाद जो है आपका अच्छा रहेगा। इससे पहले सुबह से लेकर के शाम तक का समय जो रहेगा बहुत ज़्यादा हेक्टिक रहेगा, इसलिए चिंता बिल्कुल भी ना करें। मानसिक तनाव हो सकता है, उससे बच के रहिएगा। धनु राशि के जातकों के लिए क्या बेहतर रहेगा, आज के दिन यदि आप पीला चंदन मिला करके शिवलिंग पर अभिषेक करते हैं जल में तो लाभ प्राप्त होगा। बात करेंगे हम मकर राशि के जातकों की। मकर राशि के लिए कार्ड्स आए हैं फाइव ऑफ सॉर्ड्स, वहीं पे द एम्प्रेस और टू ऑफ वॉन्ड्स। विदेश जाने के लिए अगर सोच रहे थे तो आज का दिन बहुत अच्छा रहेगा। किसी तरह की कोई ऐसी चीज़ आपकी पूरी हो सकती है जो विदेश जाने में काम आए। इसके अलावा अपने ऊपर आज के दिन धन खर्चा करेंगे। अपने जो आपकी स्पाउस हैं या जो आपके पार्टनर हैं उनके ऊपर आज के दिन धन खर्चा कर सकते हैं, अपने ऊपर धन खर्चा कर सकते हैं, शॉपिंग कर सकते हैं। वहीं पे संतान प्राप्ति की अगर इच्छा रखते हैं तो आज के दिन गुड न्यूज़ भी मिल सकती है। इसके अलावा थोड़ा अपनी मनमर्जी करेंगे जिसकी वजह से अपनों को निराश कर सकते हैं, तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं करना है, इस चीज़ का भी ध्यान रखते हुए चलिए। चलिए उपाय क्या करना है आज के दिन, गंगा जल मिला करके जल में अभिषेक करें, लाभ प्राप्त होगा। बात करेंगे कुंभ राशि के जातकों की। कुंभ राशि के लिए कार्ड्स आए हैं the high priestess, moon card आया है और उसके साथ साथ कार्ड आया है एट एट ऑफ पेंटिकल्स। धन संबंधी मामलों में दिन बहुत अच्छा रहेगा। देखा जाए तो कहीं ना कहीं आज आपको धन संबंधित मामलों में लाभ हो सकता है, मगर वहीं पे जो आपके बहुत ज़्यादा प्रियजन हैं, जो अपने हैं, वो ही आपका फ़ायदा उठाएंगे। अगर आप बिजनेस कर रहे हैं, पार्टनरशिप में बिजनेस कर रहे हैं, तो पार्टनर पर बहुत ज़्यादा आज के दिन ट्रस्ट नहीं करना है, इस चीज़ का ध्यान रख के चलिएगा। नए कार्य आज के दिन बिल्कुल भी आरंभ नहीं करने हैं, नहीं तो उसका आउटकम आपको बहुत अच्छा नहीं मिलेगा। वहीं पे कुछ चीज़ें जो हैं अपने तक सीक्रेट्स ज़रूर रखिएगा, सारी चीज़ें हर एक व्यक्ति से डिस्क्लोज मत कर दीजिएगा, नहीं तो आपको ही नुकसान होगा। उपाय क्या करना है, आज के दिन तिल डाल करके जल में शिवलिंग का अभिषेक करें, लाभ प्राप्त होगा। अ, बात करेंगे अंतिम राशि के जातकों की। हम बात करेंगे मीन राशि के जातकों की। मीन राशि के लिए कार्ड्स आए हैं knight of swords, the hanged man, the tower. तो दिन जो थोड़ा है चुनौती भरा जाएगा, मगर वहीं पे ट्रैवलिंग हो सकती है, जल्दबाजी में कहीं भाग दौड़ में आज का दिन बीतेगा। इसके अलावा अगर आप जल्दबाजी करेंगे तो वहीं पे आपको सडन चेंजेस भी नजर आएंगे, सडनली डाउनफॉल लग सकता है, दुर्घटना हो सकती है। तो इसलिए ट्रैवलिंग भी कर रहे हैं तो जल्दबाजी में बिल्कुल भी नहीं करनी है। इनफैक्ट किसी भी प्रकार की जल्दबाजी आज के दिन करना आपके लिए सही नहीं रहेगा। ट्रैवलिंग करते समय भी, वाहन चलाते समय भी आपको बहुत ज़्यादा ध्यान रखने की आवश्यकता है। हर एक काम थोड़ा सा भगवान के ऊपर भरोसा रख करके छोड़ें। हर चीज़ आप आज के दिन स्वयं करने की कोशिश करेंगे तो आपको ही नुकसान होगा, इसलिए हर काम जो है आराम से सूझबूझ के साथ करते रहिए, आपको सफलता अवश्य प्राप्त होगी। आप लोगों को उपाय क्या करना है, आज के दिन आप पुष्प डाल करके शिवलिंग पे अभिषेक करें जल में, आपको लाभ प्राप्त होगा। तो हमने बात करी आपके बारह राशियों की, किस तरह से आज का दिन रहेगा आपके राशिफल की। वहीं पे हमने ये भी बात करी कि क्या कुछ चीज़ें डाल करके आपको राशि के अनुसार आज के दिन शिवलिंग पे अभिषेक करना है। सोमवार का दिन है तो इसके साथ ही साथ जानेंगे टिप ऑफ द डे, करना क्या है प्रेम संबंधों में। अगर आप मधुरता प्राप्ति के लिए आप मधुरता चाहते हैं, आप चाहते हैं जीवन में खुशहाली आए, प्रेम संबंध और भी ज़्यादा स्ट्रांग हो जाए, तो करना क्या है, आपको एक लोटे में जल लेना है, इसमें गुलाब का इत्र डालना है, कुछ गुलाब की पंखुड़ियाँ भी डाल सकते हैं वहीं पे, या फिर सफ़ेद पुष्प भी डाल सकते हैं खुशबूदार। इसके बाद इसमें थोड़ा सा गंगा जल मिला करके शिवलिंग पे अभिषेक करें और साथ ही साथ चीनी या मिश्री भी ज़रूर शिवलिंग पर अर्पित करें। वहीं पे गठबंधन जो है मोली से माता शिव, माता पार्वती का, भगवान शिव का गठबंधन करें। ऐसा करने से आपके जो प्रेम संबंध होंगे वो मधुर हो जाएंगे। और साथ ही साथ गठबंधन करते समय आपको ओम गौरी शंकराय नमः मंत्र का 108 बार जप करना है। ऐसा करने से आपके जीवन में मधुरता भी आएगी और प्रेम संबंध आपके बेहतर और मजबूत हो जाएंगे। तो उम्मीद करती हूँ विषय आपको पसंद आया होगा। फिलहाल के लिए मुझे दीजिए इजाज़त, देखते रहिए करिश्मा के करिश्माई पत्ते केवल astro tak पे। नमस्कार, जय श्री राधे।